देश के अधिकतर हिस्सों में बहुत अच्छी बरसात हुई है, खास करके जो हमारा उत्तर पूर्वी राज्य हैं या दक्षिण में भी कहीं कहीं पर अच्छी बारिश हो गई है और उत्तर में भी बारिश होना शुरू हो गई है और यहाँ पर मानसून सक्रिय है। अतः जिन किसान भाइयों ने धान अभी तक नहीं लगाया है, वो शीघ्र अतिशीघ्र धान की रोपाई संपन्न करें, जिससे कि आप इस वर्षा जल का अधिक से अधिक लाभ ले सकें। दूसरे, आप अपने खेतों की जो मेड़ें हैं उनकी मरम्मत कर लें, उनको मजबूत कर लें, ताकि वर्षा का जो पानी है उसका आप अधिक से अधिक संचय कर सकें और धान की फसल उसका लाभ ले सकें। अभी कहीं-कहीं कुछ क्षेत्रों में शिकायत आ रही है कि धान में बकानी बीमारी आ रही है, तो मैं सलाह देना चाहूँगा किसान भाइयों को, जो रोपाई करने जा रहे हैं वो ध्यान रखें कि उनकी पौधशाला में कुछ पौधे पीले रंग के हो सकते हैं और ज़रूरत से ज़्यादा लंबे हो जाते हैं। जो सामान्य पौध है उससे अगर ज़्यादा लंबे पौधे दिखाई दें तो उनकी आप छटनी कर लें। साथ ही खरपतवार वगैरह के पौधे भी अगर आपकी पौध के साथ आ रहे हैं तो उनको भी अलग कर लें। दूसरे, बकानी बीमारी में जैसे हम जानते हैं जब खेत में हम रोपाई करते हैं तो हमारे कुछ पौधे ज़रूरत से ज़्यादा लंबे हो जाते हैं और उन पे फिर बालियां नहीं बनती, दाने नहीं बनते, तो उसका नियंत्रण बहुत ज़रूरी है। अतः रोपाई से पहले आप ध्यान रखें कि दशमलव एक प्रतिशत का बाविस्टीन एक फफूंदनाशी आता है, उसका घोल बना लें, यानी एक ग्राम प्रति लीटर, और ज़रूरत के हिसाब से घोल बना लें। और जो आपकी पौध है, जो नर्सरी है, उसको एक रात तक उस पानी में, उस घोल में डुबो कर रखें, तो आपके खेत में बकानी बीमारी कम आएगी।